अकाउंटेंसी में सेट 3 बात करेंगे 3 मार्क्स वाले क्वेश्चंस की। क्वेश्चन नंबर 17 जो पास्ट एडजस्टमेंट के ऊपर बेस्ड हुआ हुआ था, कुछ नहीं 6% दे दिया गलती से, इंस्टेड ऑफ देना था 10%, कुछ इस तरह से करा है। तो हमें टोटल से टोटल कंपेयर करना पड़ता है, बट दिस इज 90, तो 60 का रिमेनिंग शेयर ऑफ प्रॉफिट डालना पड़ेगा, क्योंकि जब आप कम आईओसी दे रहे हो जरूर आपके हाथ में प्रॉफिट बचा होगा। क्वेश्चन नंबर 18 की बात करें तो इन्हें एक ऐसी सिंगल एंट्री पास चाहिए थी जिससे सारी चीज़ें एडजस्ट हो जाए। भाई एक तो प्लस वाला बैलेंस पर एक तो नेगेटिव बैलेंस, तो अल्टीमेट कितना आया 1,80,000। और भाई फिर ना गेन और सेक्रीफाइस निकाला, और बस यार ये है जो मेन चीज़ है कि भाई आज महेश को 30,000 रुपये दे दो और इन दोनों से इतने इतने पैसे ले लो, आगे जाके फिर किसी भी रेशो में बांटो, एडजस्टमेंट हो जाएगी। अब बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 19 की। बेटा यहाँ ना मशीन के पैसे चुकाने के तरीके दे दिए गए 3। It's okay, ये नहीं बताया मशीन कितने की है, मैंने ऐड करा, मैंने कहा अच्छा नियो लिमिटेड को इतना देना है, इसलिए मैंने बैलेंसिंग फिगर लिखा और फिर ये अमाउंट ऊपर जंप करी, यानी कि मशीन 1,60,000 की दी, इस तरह से पैसे दे रहे हो आप। क्वेश्चन नंबर 20, मायरा और श्रेया ने आखिर 2 लाख रुपीस का एवरेज जनरेट करते हैं ये for few not 5 years. By the way market में पैसा लगाते हैं इस टाइप की इंडस्ट्री में तो 1.5 लाख रुपए तक कमा लेते हैं नॉर्मल रेट। तो what is the super extra profit इतना आया, और नंबर ऑफ ईयर परचेज कितना दिया 3। तो भाई मेरी तो 1.5 लाख रुपए की गुडविल आ रही थी यार। अब मैं बात करूंगा क्वेश्चन नंबर 22 की, मतलब हम 4 मार्क्स वाले पे स्विच कर रहे हैं। हम सबको पता है पूरब के साथ अच्छा नहीं हुआ, तो this is the capital account. तो देखो सारी चीजें दी, एक तो यार इन्होंने ना शेयर निकाल के दे दिया पूरब का, पर गुडविल निकालनी पड़ी भाई। एवरेज को, अ, 3 टाइम्स किया नंबर ऑफ ईयर परचेज से, और उसका शेयर 30,000 की गुडविल जो कि ये सेक्रीफाइसिंग नहीं सॉरी गेनिंग, तो वो ओल्ड ही मानी गई क्योंकि बताया नहीं किससे कितना कितना शेयर लिया जा रहा है। देखो जी 6 महीने रहा है ये फॉर्म में, तो कुछ ऐसी चीज़ें जैसे आईओसी, हाँ टाइम पीरियड अफेक्ट करती है ना, टाइम फैक्टर होता है इसमें। तो देखो 4800 नहीं 2400 दिया, 12% आईओसी तो दिया है, पर पर एनम का लिखने का मतलब सर पूरे साल का नहीं, सर 6 मंथ का। अच्छा जीआर अपने आप कॉमर्स सेंस लगा के बच्चों ने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया होगा जितना भी इसका शेयर बैठता है।
तो पूरब का एग्जीक्यूटर अकाउंट में इतना आ रहा था। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो 23 का बी वाला है, एडमिशन से रिलेटेड। देखो यार, सबसे पहले बनाया रीवैल्यूएशन अकाउंट और फिर सबसे important account partners capital account. सारी चीज़ें क्रेडिट में आ रही थी, रीवैल्यूएशन दिया, जीआर बांटा, वो बंदा पार्टनर जो था नया वो पैसे लेके आ रहा था वो लिखा और एडजस्टमेंट करी। और ये सब ऐसे ही नहीं हुआ। देखो वर्किंग नोट तुम लोग भी बना के आए हो, तो न्यू रेशियो के हिसाब से इनकी कैपिटल निकाली गई on the basis of Sona's capital. फिर मैंने कहा ठीक है यार यही कैपिटल चलाएंगे इनकी आगे, तो मैंने डायरेक्ट ये लिख दिया कि टू बैलेंस सीडी ऐसा चलाऊंगा। और फिर देखो करंट अकाउंट, भाई आप लोग हो सकता है टू करंट अकाउंट लिख के आए हो और दोनों एक ही रो के अंदर आ गया हो, नो इशू, वो भी करेक्ट है यार, तुम लोग गलत हो सकते हो क्या। बाकी गुडविल निकाली, पहले तो देखो टोटल फर्म की गुडविल निकाली गई, हाँ ठीक है वो देरी की थी दो लाख चालीस, तो उस पर उसका शेयर निकाला और दोनों रखेंगे कैसे कैसे, सर कुछ नहीं बताया था तो ओल्ड को ही सेक्रीफाइस मान लेते हैं, तो थ्री टू ठीक है, तो थ्री टू वन के अंदर इन लोगों से ले लिया गया पैसा। तो ये था यार partners capital account. Next share से लिया गया क्वेश्चन मुरारी लिमिटेड वाला, बस वन लाख फोर्टी से तो रिसीव करा मैंने, फिर बाकी का सारा पैसा अलॉटमेंट पे शेयर कर दिया। देन अलॉटमेंट मांगने का, अलॉटमेंट मांगने की ड्यू करने की हिम्मत जुटाई, और इस चीज़ का भी पता था यार देखो पेमेंट कम आएगी, ये ख्वाब है, तीन लाख नहीं आएंगे, वो आप पहले से आए हुए हैं यार, पहले से आए हुए हैं। अच्छा चार हज़ार दो सौ नहीं दिए उन्होंने, किन्होंने, समीर ने। कैसे पता चला सर, वर्किंग नोट बनाना पड़ा। मैंने कहा था ना उंगलियां उठाने से पहले पता कर लिया करो, अरे सात हज़ार एडवांस है, चार हज़ार की नीड थी, तीन हज़ार पहले से दे रहे हैं। हालांकि ये पूरा तो नहीं कर पाएगा, इसने देखो पहले इसका पैसा पूरा करेंगे, प्रायोरिटी है, तो जी एक हज़ार रुपये तो इसके नहीं दिए, बत्तीस सौ रुपये प्रीमियम के नहीं दिए, चार हज़ार दो सौ नहीं दिए इन्होंने। हाँ ओवरऑल चार हज़ार दो सौ नहीं दिए, फॉर फीचर का वक्त आ गया था, बहुत बढ़िया, री इशू करना नहीं था, तो कैपिटल रिजर्व कैसे निकालूं, तो फॉर फीचर करते टाइम बत्तीस सौ का प्रीमियम क्यों नहीं दिया भाई, तो डेबिट करूंगा मैं, और सात हज़ार पहले से आए हुए हैं, सारे जब्त कर सकती है कंपनी, क्योंकि जी इसने एक रुपल्ली तक प्रीमियम नहीं दिया, एक रुपया में याद है प्रीमियम का पैसा काट के जब्त करती थी, पर इन्होंने तो प्रीमियम ही नहीं दिया है, थोड़ा सा भी नहीं दिया, हल्का सा भी नहीं दिया। तो जी देखो ये सारी चीज़ें। अच्छा कॉल इन एरियर की डिमांड थी क्वेश्चन के अंदर, मैंने भी यार जब डेबिट करा मैंने कहा ठीक है क्रेडिट करूंगा, अब उसे ही करूंगा फिर क्रेडिट।
और ये रहा वर्किंग नोट। यार प्रो राटा की रेशियो ये आ रही थी, कोई कैटेगरी का चक्कर नहीं दिया, ये सही करा इन्होंने, है ना। कैटेगरी यार 25 में वो ये देखना चाहते हैं डिसोल्यूशन के टाइम पे, बिजनेस बंद होने के टाइम पे जनरल एंट्री कैसे पास करते हैं। करते क्या हैं, बस बच्चों ने कर दी। जैसे 11,000 का बैड डेट था, बाय द वे रिकवर हो गया, पर सिर्फ 70% अमाउंट दिए इन्होंने। देखो ये है 25। हाँ यार फोर्थ थोड़ा डिफरेंट सा दे दिया था, जिसमें ना फोर्थ में पीएनएल बांटना था, वो भी डेबिट बैलेंस, तो जी लॉस है। ये इनकी कैपिटल्स को गिरा देगा डेबिट करने का मतलब ये। और यार हम लोग ना सुधा का लोन भी चुका के आए हैं मतलब। और यार जो अगली थी ना कि मतलब जिसमें, अ, मशीन की जगह क्रेडिटर, क्रेडिटर उठा के लेके जा रहे थे मशीन, तो जी मैं तो अपने टाइम पे ऐसे करता था। देखो ये कैंसिल होके no impact, by the way legends लिख कर आए होंगे, नो एंट्री विल बी पास्ड। ये था 25। क्वेश्चन नंबर 26 अच्छा था, मार्क्स। देखो इसका पहला पार्ट प्रीमियम पे इशू करा और प्रॉमिस भी प्रीमियम पे वापस लौटाने का प्रॉमिस करा, हो सकता है, है ना, मैंने ऐसे लिख दिया इसमें। अब जो इसका सेकंड वाला है उसमें डिस्काउंट पे इशू करवा रहे हैं पर प्रीमियम पे रिडीम हो रहा है, यानी कि डबल नुकसान कंपनी का। तो सेकंड वाले में यार मैंने मर्ज करके लिखा है 80 प्लस 80 1,60,000, रिसीव भी कम से करा। और थर्ड वाला यार पार पे करा इशू और रिडीम कर रहे हैं लेकिन प्रीमियम पे, तो पार वाली तो कोई टेंशन होती ही नहीं है। बाय द वे प्रीमियम पे रिडीम कर रहे हैं। यार thank you so much video देखने के लिए।